हेलो फैंस दिस इस नर्देव बर्वाल वेलकम बैक तो माइ चैनल नरूज अटा ब्लॉग दोस्तों पहले सभी गाड़ियों में राउंड सेफ स्टेरिंग वील आते थे अब जमाना बदल गया और काफी मौडन हो चुका है अब स्टेरिंग वील फ्लैट वॉर्टम आने लगए दोस्तों आज की वीडियो में मैं कंपेर करने वाला हूं राउंड सेफ स्टेरिंग वी फ्लैट वॉर्टम स्टेरिंग वील का सबसे फैला फाइदा जो है दोस्तों लुक है इसका जुग लुक है काफी एनांस हो जाते हैं जैसे कि यह टाटा मोटर की एंट्री लेबल हैजबेक टाटा टीएगो है जो की काफी एनांस कर रहे हैं और यह आप यहां पे देख पा फ्लैट वॉर्टम का लुक है सेकंड वैनिफिट फ्लैट वॉर्टम स्टेरिंग वील का हम देख पाते हैं जैसे आप एंटर कर जाते हो और ड्राइवर सीट पे बैरते हो तो फ्लैट वॉर्टम स्टेरिंग वील कभी थाई से आपका यहां पे टाच नहीं होता है चाहे स् टच हो जाता है जो की बहुती uncomfortable feel कराता है इसके opposite flat bottom steering wheel कभी थाई से touch नहीं होते है दोस्तों चलिए अब बात करते है third benefit की जैसे कि आप यहाँ पे देख पारे हो Tata Harrier का round shape steering wheel अगर आप गाड़ी को park कर रहे होते हैं तो आपको लगता है कि आपने सीधी गाड़ी park की है लेकिन गाड़ी की जो टायर है थोड़ी सी तेड़ी होती है उस condition में flat bottom steering wheel आपको सही judgment देता है दोस्तों क्योंकि इसका जो middle part यानि flat bottom होता है तो आपकी गाड़ी की जो टायर है वो सीधी है अगर ये flat bottom जो right और left में होता है तो समझो आपकी जो गाड़ी की टायर है वो right या left में है हलाकि वो round shape steering wheel में भी पता चलता है लेकिन at a glance आपको सबसे पहले पता चलने वाला है flat bottom steering wheel में ये थी दोस्तों round shape versus flat bottom steering wheel आपको कैसी लगी नीचे comment section में जरूब बताएगा और एक like तो बनता है चैनल को सबस्क्राइब की बगर बिल्कुल मज़ेगा क्योंकि मैं अपनी चैनल पे रोजा ना ही हूँ automobile sector से जुड़ी news reviews, test drives, walk rounds, comparison accessories आप से साजा करता है तो तो चलिए दोस्तों आज के लिए वस इतना ही मिलते एक नए वीडियो वे सबस्क्राइब थैंक्यू